कि बीजेपी जो है कितना बड़ा अफुआ पाटी है बीजेपी का मतलब है बड़का जुटा पाटी और कोई काम नहीं है इन लोगों का केवाल जुट बोलना अगलत सलत परचार करता और कोई काम नहीं नमस्कार नीज फोनेशन देख रहे और मैं हूँ आपके साथ रंजन सिंग बिहार में दो सीटों पर उपचुना है और चुनाव प्रचार का आज आकरी दिन है बिहार के डिप्टिस सीम तजिश्वी आदब आप पहुंचे थे मोकामा अनन सिंग की पतनी निलम देवी आरज भी असिरवात दिया था और आज भी हम लालू जी का संदेश लेकर आये हैं उन्होंने कहा कि अनन सिंग पिछली बार जीते थे और इस बार इनकी पतनी यहां से खड़ी है तो मुकाबला तो अनन सिंग और निलम देवी में है यहां पर किसी से मुकाबला है ही नहीं उन्हो में जो वोट होगा उसके माध्यम से जो है इस तरह की बाते तेश्वी आदब करते हुए मंद से नजर आ रहे हैं उन्होंने कहा कि भाजपा कहीं है ही नहीं लड़ाई में यहां लड़ाय अनन्द सिंग और नीलम देवी में हैं किस तरीके से तेश्वी आदब ने कहा है कि कौन किसको पठकेगा यह आने वाले वक्त में भी पाता चलेगा लेकिन फ़हले यह देखिए कि तरिश्वी आदब ने किस तरीके से अनन्द सिंग और नीलम देवी को लेकर उनकी तुलना कि बेहत खुशी मिली है और आप लोग लगतार हम लोगों पर आशिर्वाद और प्यार और समर्थन बनाए रखते हैं इसके लिए आप सब लोगों को दिल से धन्यवाद देते हैं महागर्बंधन यहां चुनाओ लर रहा है उप चुनाओ है और महागर्बंधन से प्रत्याशी राष्टे जनतादल के दरफ से स्रीमती नीलम जी हम आप लोगों के बीच आए हैं आदंडे लालु जी का संदेश लेकर के आप सब लोग जानते हैं कि मान्नी मुख्यमंत्री जी को चोट लगी है इस कारणवश नहीं आए हमारे साथ आदर दे राष्टर धेक्ष लरन जी ने इस विस्तार रूप से आप लोगों को बताया हमारे पिता राष्टर धेक्ष आदर दे लालु जी भी आना चाहते थे लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि उनका किडिनी का ट्रांस्प्लांट होना है ऑपरेशन होना है इसके लिए उन सिंगापूर जाई है इस वजासे वह आई नहीं है लेकिन आदर दे लालु जी का आदर दे मक्ष्यमंत्री श्री नितीश कुमार जी का यहीं संदेश है कि एक एक वोड जो है लाल टेन पर दबा करके नीलम जी को भारी मतों से आप लोग विजय बनाने का काम कि यहां लडाई का है यहां भाज-पाज-पास लडाई है कही को टिकने वाला है और हम क्या बताई लोग विकाओ लोग टिकाओ होता है इस सबका दूसरा धंदा है यहां तो खाली यह देखना है कि आनंज सिंग जी पिछला बार चुनाओं में कितना में लड़े कितना में जीते कितना उनको भोट मिला और इस बार नीलम जी अनंज जी को पटकती है कि पटकती है यह देखना है लड़ाई तो मार्जिन करना है अदेखिए भाई हमको तो पूरा विश्वास है कि पटक देंगे यहां और किसी से लड़ाई नहीं है देखना कि पिछला वाला रिकॉर्ड अब टूटता है कि नहीं टूटता है अदेखे बली महिला है और महिला होने के नाते हम तो जितनी महिलाएं और बहने आई हैं हम उन सब लोगों से भी हाँ जोड़कर अपील करेंगे कि अपने घर की बेटी को बहू को और कोशिश कीजे कि कोई हमारा ऐसा साती ना हो जो वोड़ से पंचित रह जाए सब को भोड़ दिलवाईए लाइए सब को भोड़ गिनाना जरूरी है और जादा कुछ ना कहते हुए आप सब लोग लगतार आप लोगोंने आर्शिर्वात दिया आप लोगोंने समर्थन जिताया यह सारा चीज आप लोग जो है हम लोगों के प्रती जो विश्वास आप लोगों का है इस विश्वास पर हमारी सरकार और हम लोग खाड़ उतर देका काम करेंगे टो जयादा कुछ ना कहते हुए हम आप लोगों में और उसके बाद की को पालगज भी जाना हूए आगन आखी दिन परचार का ज का समय वेर्थ ना करते हुए साब कुछ तो क्लियर हो ही ना गया है कि ट्रेर है ना भाई है सब लोग मिल्दिल करके रहिए गाना तो आप लोग कहिएगा तो विजय कमाला हम दे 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 दोनों हाथ उठा करके बता ही दोनों हाथ बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंग जय बिहाद पार्टी एक हो गया और एक पार्टी जो है बीजेपी अकेले रहे गए लोग समझ गया कि बीजेपी जो है कितना बड़ा अफुआ पार्टी है बीजेपी का मतलब है बड़का जूटा पार्टी और कोई काम नहीं इन लोगों का केवल जूट बोलना अगलत सलत परचार करता है और कोई काम नहीं आप देखिए हम धन्यवाद देते हैं श्री नितीश कुमार जी को कि इस परिस्तिती में जहां देश का सन्विधान लोगतंत्र संविधान एक संस्थाय समाजवाद विचारधार को जहां खुचलने की कोशिश की जारी थी वहीं नितीश जी ने एक निडर दिशीजन लेते हुए निर्दय लेते हुए फिर से महागडबंधन में वाप्शी करने का काम किया यह काबिले तारीफ है और हम लोगों का कमिट्मेंट है हम लोग ने स्विकार किया कि महागडबंधन का नित्यत अधर देशी नितीश कुमार जी करेंगे पूरा मजबूती के साथ हम महागडबंधन जितना सातो दल है हम लोग एक जुट काम कर रहे हैं आप सब लोगों के लिए आप लोग हैं आप लोगोंने ताकत दी है इसलिए आज हम यहां खड़े हैं